तो hello student, welcome back to my channel Samrat academy. तो स्टूडेंट, यही आप लोगों को दिक्कत हो रहा था, आप कह रहे थे मानचित्र कार्य बताइए। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, देखिए सब लोग अलग अलग मानचित्र बनाते हैं, कोई एक दस मिनट का बना देगा, फिर जाके अगला दस मिनट का बना देगा। उससे लड़कों में कन्फ्यूजन होता है कि भाई मानचित्र कितना याद करें। तो भाई मैंने एक वीडियो आपको ये वीडियो प्रोवाइड किया है, इसमें पूरा का पूरा मानचित्र ही है। देखिए सामाजिक विज्ञान में मानचित्र पूछा जाता है सिर्फ इतिहास से और भूगोल से, यही दो आप लोगों के सब्जेक्ट से आपका मानचित्र आता है। और इतिहास में बस एक चैप्टर से आता है। भारत में जो राष्ट्रवाद जो चैप्टर है उससे मानचित्र आता है, और भूगोल में तीन चैप्टर से आता है, संसाधन एवं विकास से, जल संसाधन से और कृषि से। ये तीन आपके चैप्टर से भूगोल में पूछे जाते हैं मानचित्र, और इतिहास में सिर्फ एक चैप्टर से मानचित्र पूछा जाता है। और मैं ये पूरा का पूरा चारों चैप्टर का पोर्शन ही आप लोगों को बताने वाला हूं कि ताकि यही वीडियो आप देखें, इसके बाद कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। और मानचित्र दस नंबर का पूछता है, कितना नंबर का? दस नंबर का। और ये हंड्रेड परसेंट इस बात की मैं गारंटी लेता हूं कि दस नंबर यहां से आपका पक्का हो जाएगा, क्योंकि पूरा फुल डिटेल में मैं डिस्कस करने वाला हूं। भारत में राष्ट्रवाद अलग चैप्टर से, देखिए पांच पोर्शन है, एक दो तीन चार, इसमें आपके दो पोर्शन पूछे जाते हैं, टोटल पांच। तो देखिए हमने पांच मानचित्र लिया है, टोटल पांच, एक देखिए दो तीन चार पाँच, पांचों मानचित्र पे अलग अलग करके हर एक क्वेश्चन को मैं डिराइव करने वाला हूं। ये वीडियो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बाद कोई वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं भैया आप लोगों को। दस नंबर पक्का हो गया आपका। लेकिन हाँ, लाइक तो चाहिए हमें, लाइक हमें चाहिए, किसी कीमत पे लाइक चाहिए, एक हज़ार लाइक, एक हज़ार लाइक हमने इस वीडियो पर टारगेट रखा है, कुछ ज़्यादा नहीं आप लोगों के लिए, आप आराम से इसको पूरा कर देंगे, ठीक है। तो चलिए एक प्यारा सा लाइक देके और स्टार्ट करें। सबसे पहले हम इतिहास का देखेंगे। इतिहास में भारत में राष्ट्रवाद, देखिए इतिहास में हम पहला पॉइंट देखने वाले हैं भारत में राष्ट्रवाद। देखिए भारत राष्ट्रवाद में दो दो पॉइंट है। भारत में राष्ट्रवाद का कितना पॉइंट है? दो पॉइंट है। वो कौन कौन सा पॉइंट है मैं आप लोगों को बताता हूँ। पहला कि भारत में नवजागरण एवं स्वतंत्रता संघर्ष के केंद्र, ठीक है, भारत में नवजागरण एवं स्वतंत्रता संघर्ष के केंद्र, इससे आपके पूछे जाते हैं मैप में क्वेश्चन यहाँ पे लिख के लेके आया हूँ सब कुछ। और दूसरा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन कहाँ का हुआ वो पूछना लगा, ठीक है, दो पॉइंट पूछा जाता है। तो चलिए पूरा डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। और चलिए सबसे पहले पहला प्रश्न भारत में राष्ट्रवाद का, पहले हम लोग भारत में नवजागरण एवं स्वतंत्रता संघर्ष के केंद्र देखने वाले हैं। और पहला प्रश्न देखिए कितना ज़्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट है। चलिए पहले हम लोग ये इसका आंसर लिखेंगे, आंसर लिखने के बाद तब जाके मानचित्र हम लोग क्या करेंगे, दर्शाएंगे। पहले इसका आंसर लिख लेते हैं, प्रश्न पढ़ते हैं, आंसर देते हैं इसका। देखिए प्रश्न है पहला कि वह स्थान जहाँ जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, कह रहा कि वह स्थान जहाँ जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ इसको मैप में दर्शाना है। तो पहले नाम मालूम रहेगा तभी तो मैप में दर्शा पाएंगे। तो वह स्थान जहाँ जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ कहाँ हुआ था? अमृतसर में हुआ था। कहाँ? अमृतसर। तो यहाँ पर पहले मैं सबका उत्तर लिख लूँ, इसके बाद फिर आप लोगों को मैं मानचित्र पर दिखाता हूँ। पहला का अमृतसर। दूसरा है वह स्थान जहाँ नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन हुआ। वह स्थान जहाँ नील की खेती करने वाले किसानों का क्या हुआ था? आंदोलन हुआ था, ठीक है। तो चलिए देखते हैं।
किसानों का आंदोलन हुआ था कहाँ? चंपारण में। नील की खेती करने करने वाले किसानों का आंदोलन वही हुआ था चंपारण में। तो यहाँ उत्तर लिखेंगे चंपारण। ये मालूम रहेगा ना हम तभी तो लोकेशन ट्रैक कर पाएंगे आप, ठीक है। तीसरा, वह स्थान जहाँ महात्मा गांधी ने नमक कानून भंग किया। वह स्थान जहाँ महात्मा गांधी ने नमक कानून क्या किया? भंग किया। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो कहाँ किया था? दांडी में। कहाँ पे? दांडी। तो लिखेंगे उत्तर में दांडी। कहाँ किया उन्होंने? दांडी में किया था। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है कि वह स्थान जहाँ असहयोग आंदोलन कार्यक्रम को स्वीकार किया गया। वह स्थान जहाँ असहयोग आंदोलन असहयोग आंदोलन कार्यक्रम को स्वीकार किया गया, ठीक है। तो कहाँ किया गया था असहयोग आंदोलन कार्यक्रम को स्वीकार? कलकत्ता में। कहाँ पे? कलकत्ता में। तो लिखेंगे कलकत्ता, ठीक है। सब मैं एक एक करके मानचित्र अभी दिखा रहा हूँ आपको, पहले इसका उत्तर तो दे लें हम लोग। ये प्रश्न नंबर चौथा था। प्रश्न नंबर पांचवा वेरी मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट। वह स्थान जहाँ सूती मिल श्रमिकों का सत्याग्रह हुआ। वह स्थान जहाँ सूती मिल श्रमिकों का सत्याग्रह हुआ, तो कहाँ हुआ था? सूती मिल श्रमिकों का सत्याग्रह कहाँ हुआ? तो अहमदाबाद में हुआ था, जो कि कहाँ पड़ता है? गुजरात में पड़ता है। तो यहाँ लिखेंगे आंसर अहमदाबाद। अहमदाबाद जो कि कहाँ पड़ता है? गुजरात में पड़ता है। तो यहाँ लिखेंगे गुजरात, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि वह स्थान जिसकी घटना के कारण, वह स्थान जिसकी घटना के कारण महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन क्या किया? स्थगित किया। Very very most important question है, ठीक है। इस क्वेश्चन को आपको मालूम होना ही चाहिए कि वह स्थान जिसकी घटना के कारण महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को क्या किया? स्थगित कर दिया था। तो वो चौरी चौरा घटना था। क्या? चौरी चौरा, चौरी चौरा घटना था वह। क्लियर। चलिए सातवां प्रश्न है, वह स्थान जहां महात्मा गांधी ने नमक कानून भंग किया। ये तो हमने क्वेश्चन अभी देखा है, अभी अभी क्वेश्चन अभी हम लोग इसको देखें। वह स्थान जहां महात्मा गांधी ने नमक कानून भंग किया, देखिए ये दो बार लिखा गया है, तो इसको भी लिख देते हैं दांडी में। क्या लिख देंगे? दांडी। हालांकि एक बार एक क्वेश्चन हमने कर लिया है, इसको लोकेशन देख लेंगे हो जाएगा। वह स्थान जहाँ किसान सत्याग्रह आंदोलन हुआ, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट। वह स्थान जहाँ किसान सत्याग्रह आंदोलन हुआ कहाँ? खेड़ा, जो कि गुजरात में पड़ता है। कहाँ? खेड़ा। कोष्टक में लिख लीजिए गुजरात, कोष्टक में लिख लीजिए गुजरात। नेक्स्ट प्रश्न है कि वह नगर जो ब्रह्म समाज का मुख्य केंद्र रहा, ठीक है, वह न, वह नगर जो ब्राह्म समाज का क्या था? मुख्य केंद्र रहा, ठीक है। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट यह क्वेश्चन है। तो कोलकाता, ठीक है, कोलकाता, कोलकाता, इसको कलकत्ता भी कहते हैं, ठीक है। कोलकाता कोष्टक में कलकत्ता भी लिख सकते हैं इसको, कलकत्ता, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न लास्ट है, इसके बाद हम लोग इस सभी प्रश्नों को आप लोग देखेंगे मानचित्र पर। वह स्थान जहाँ काशी हिंदू विश्वविद्यालय, ये तो सबको मालूम होना चाहिए, ठीक है। ये तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है, इसका आंसर सभी लोगों को दीजिए, ठीक है। वह स्थान जहाँ काशी हिंदू विश्वविद्यालय है, तो नॉर्मल क्वेश्चन तो ये लोग तो आप लोग जानते हैं कहाँ पे है, वाराणसी में है। कहाँ है? वाराणसी, तो लिखेंगे वाराणसी, ठीक है, चलिए अब यह आप लोगों का पॉइंट क्लियर हो गया। इतना सारा क्वेश्चन हमने आप लोगों को करा दिया। अब एक एक करके जो भी क्वेश्चन है, दस क्वेश्चन हमने लिखवाया है, दस क्वेश्चन, ये दसों को तो पहले आपको आंसर मालूम रहेगा तभी तो मैप में भर पाएंगे। तो सब क्वेश्चनों को तो आंसर मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। अब इन सबको एक एक करके मानचित्र पर इनका लोकेशन देखेंगे, तभी आपको पूरा नंबर मिलेगा। चलिए देखिए मैप हमने ले लिया है। अब पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। वह स्थान जहाँ जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ कहाँ? अमृतसर हुआ था। तो अमृतसर लोकेशन में कहाँ है? तो ये जो आप लोकेशन देख रहे हैं हमने हाईलाइटेड करके रखा है, यही आपका अमृतसर है। क्या है? अमृतसर। तो आपको यहाँ पे डैश लगा के पहला पहला था ना, तो पहला क्लिक लेंगे, अमृतसर, अमृतसर। ठीक है, क्लियर। देखिए कितना अच्छा से आपको आंसर पहला समझ में आ गया ना, लोकेशन भी आपको मालूम चल गया। चलिए दूसरे प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। देखिए दूसरा प्रश्न क्या था? दूसरा प्रश्न यह था मेरे प्यारे विद्यार्थियों कि वह स्थान जहां नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन हुआ, तो कहाँ हुआ था? चंपारण में। अब हम देखने वाले हैं चंपारण का लोकेशन। तो देखिए चंपारण का लोकेशन ये है, जो आपको पॉइंट दिखाई दे रहा है ये आपका चंपारण है। तो ये दूसरे का आंसर, दूसरे का आंसर क्या है? चंपारण। तो आप लिख देंगे चंपारण। इसी तरह आपको मानचित्र में बस दर्शाना है, बस पूरा का पूरा नंबर मिल जाएगा। हाँ, बस आपको लोकेशन याद होना चाहिए और उस उस क्वेश्चन का आंसर मालूम होना चाहिए। जैसे यहाँ पे चंपारण हमको मालूम चला है कि वह स्थान जहाँ नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन हुआ, तो चंपारण हमको मालूम था, तो हमने लोकेशन देख लिया। अब आंसर ही नहीं मालूम रहेगा तो कैसे आप दे पाएंगे? नहीं दे पाएंगे। चलिए तीसरा प्रश्न देखिए क्या है। हाँ, कि वह स्थान जहां महात्मा गांधी ने नमक कानून भंग किया, वह स्थान जहां महात्मा गांधी ने नमक कानून भंग किया दांडी में। कहाँ पे? दांडी। तो दांडी के तब तक लोकेशन आपको मालूम नहीं रहेगा तब तक आप बताइए यहाँ पे लोकेशन ट्रैक कर पाएंगे, तब तक उसका नाम नहीं मालूम रहेगा तो ठीक है। चलिए दांडी का हम लोग लोकेशन देख लेते हैं। चलिए देखिए दांडी वाला लोकेशन ये आपको पॉइंट दिखाई दे रहा है, ये आपका दांडी का है। तो यहाँ पे एरो का तीन देखें, तीसरा का क्वेश्चन था ना, तो तीसरा क्वेश्चन ऐसे लिख के और लिख देंगे कि दांडी, मतलब तीसरे का आंसर क्या है? दांडी है। ठीक है, क्लियर हो रहा है ना आप लोगों को? बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। थोड़ा मैं आप बड़ा कर दूं ताकि सब कुछ आपको अच्छे से दिखे। क्या है? दांडी है, ये आपका चंपारण या अमृतसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीसरा था। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए क्या है कि वह स्थान जहाँ असहयोग आंदोलन कार्यक्रम को स्वीकार किया गया, वह स्थान जहाँ असहयोग आंदोलन कार्यक्रम को क्या किया है? स्वीकार किया, कलकत्ता में। अब कलकत्ता का लोकेशन आपको मालूम होना चाहिए। ठीक है, कलकत्ता का लोकेशन, तो कलकत्ता का लोकेशन मैं थोड़ा बड़ा कर दूं ताकि बड़ा तो है ही, दिख रहा है ना आप लोगों को अच्छे से। ठीक है, चलिए कलकत्ता का मैं लोकेशन आपको दिखाता हूँ। ये पॉइंट, ये जो बिंदु दे रहे हैं कलकत्ता का ही लोकेशन है, ये वाला थोड़ा बड़ा कर दूं, ये पॉइंट कलकत्ता का ही है। आपको थोड़ा सा एरो देकर ये चौथा क्वेश्चन है ना, तो चौथा इस तरह लिख के लिख देना है आपको कलकत्ता। कलकत्ता लिखे या तो कोलकाता लिखे, बात ये कही है कलकत्ता। ठीक है, क्या हो गया? कलकत्ता। इसका भी क्लियर हो गया ना। थोड़ा मैं अब छोटा कर देता हूँ ताकि सब कुछ दिखे आपको संपूर्ण रूप से। चौथा भी हो गया। ठीक है, पांचवा, पांचवा देखिए क्या बोला है कि वह स्थान जहां सूती मिल श्रमिकों का सत्याग्रह हुआ। कह रहा है कि वह स्थान बताइए जहां सूती मिल श्रमिकों का सत्याग्रह हुआ था। तो सत्याग्रह कहाँ हुआ था? अहमदाबाद, जो कि गुजरात में पड़ता है। चलिए उसका लोकेशन देखते हैं। ठीक है, तो अहमदाबाद का लोकेशन देखिए, ये वाला जो पॉइंट आप देख रहे हैं ये आपका अहमदाबाद का है, ये जो पॉइंट है अहमदाबाद। तो यहाँ पे एरो का चिन्ह लगाकर आपका पांचवा था ना, तो पांचवा इस तरह हेडिंग डालकर लिख देना अहमदाबाद। क्या लिख देना है? अहमदाबाद आपको लिख देना है, अहमदाबाद। इसको अहमदाबाद मत समझिएगा, यही वाला अहमदाबाद है, ये नहीं, ये तो चंपारण है, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन नंबर आपको पांचवा भी क्लियर हो गया ना। देखिए अस्थायी रूप से पढ़िए, पूरा का पूरा दस नंबर एकदम फिक्स होने वाला है आप लोगों का, ठीक है। चलिए देखिए फिर कह रहा है कि वह स्थान जिसकी घटना के कारण महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया। तो चौरी चौरा की घटना के कारण महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन क्या किया था, स्थगित कर दिया था। चौरी चौरा, अब हम लोग लोकेशन देखने वाला है, ये चौरी चौरा कहाँ लोकेशन है इसका, ठीक है। तो देखिए चौरी चौरा ये जो आप देख रहे हैं चंपारण, चंपारण के होते हुए आगे इस तरह बढ़ेंगे, जब यहाँ पे लोकेशन पे जाएंगे तो ये आपका चौरी चौरा का लोकेशन है। और यहाँ पर डैश करके और छठवां प्रश्न था ना, तो छठवां प्रश्न पर लिख देना है आपको क्या, चौरी चौरा। क्या लिखेंगे, चौरी चौरा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका छठवें का आंसर हो गया, ठीक है। यहाँ पे लोकेशन पे आप चौरी चौरा दे सकते हैं। इसके बाद जो क्वेश्चन है यहाँ भी क्लियर हो गया क्वेश्चन। फिर वह है कि वह स्थान जहाँ किसान सत्याग्रह आंदोलन हुआ, वह स्थान जहाँ पे किसान सत्याग्रह आंदोलन हुआ कहाँ पे, खेड़ा, जो कि कहाँ पड़ता है, गुजरात में पड़ता है। चलिए उसकी लोकेशन देखने वाले, खेड़ा जो कि कहाँ पड़ता है, गुजरात में पड़ता है। तो खेड़ा जहाँ आप लोगों का अहमदाबाद है जस्ट उसके नीचे ही है, अहमदाबाद के जस्ट नीचे आप लोगों का खेड़ा है। यहाँ पे ये, ये पोजीशन खेड़ा कहलाता है और खेड़ा के नीचे आपका दांडी पड़ता है। तो यहाँ पे हम एरो का चिन्ह लगा देते हैं, ठीक है। और यह प्रश्न नंबर छठवां के बाद क्या आ जाएगा, सातवां। यह प्रश्न सातवां है और क्या है आपका खेड़ा, तो लिख देंगे खेड़ा। क्या यह खेड़ा है आपका, क्लियर। चलिए यहाँ तक आपको सारी चीज़ें क्लियर हैं, बिल्कुल क्लियर हो जानी चाहिए। नेक्स्ट, वह नगर जो ब्राह्म समाज का मुख्य केंद्र रहा, कोलकाता। वह नगर जो ब्राह्म समाज का क्या था, मुख्य केंद्र रहा, तो कोलकाता। अब कोलकाता का लोकेशन, कोलकाता का लोकेशन तो यही है, ठीक है। तो इसी पे एरो देकर आपको लिख देना है कि उत्तर यह है जो वो आपका आठवां का है और ये भी क्या है आपका कोलकाता ही है। क्या है, कोलकाता ही है, तो दोनों का नाम सेम है आप लोगों का, ठीक है। चलिए इसके बाद वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट, ये सारे प्रश्न क्लियर हो गया। अब है आपका कि वह नगर जो ब्राह्मण समाज का मुख्य केंद्र हो गया यह वाला क्वेश्चन। इसके बाद है वह स्थान जहाँ काशी हिंदू विश्वविद्यालय है, वह स्थान जहाँ काशी विश्व हिंदू विद्यालय कहाँ, वाराणसी। अब देखें कि वाराणसी का लोकेशन कहाँ है, ठीक है। इसमें वाराणसी का तो वाराणसी उत्तर प्रदेश में पड़ता है और सबको मालूम कि चंपारण चौरी चौरा सब उत्तर प्रदेश में पड़ता है। तो ये आपका चंपारण है, ठीक है। चंपारण के जस्ट यहाँ बगल में आएंगे इलाहाबाद, इलाहाबाद के बगल में आपका वाराणसी है, सीधा में यहाँ पे ये आपका क्या है, वाराणसी है। तो यहाँ पे हम एरो यहीं दे देते हैं, ये आपका नौवां का आंसर है वाराणसी, वाराणसी। क्या है? वाराणसी है। ठीक है, चलिए। और ये प्रश्न तो इसलिए नहीं बताया क्योंकि प्रश्न हो गया था कि वह स्थान जहाँ महात्मा गांधी ने नमक कानून भंग किया दांडी में, इसलिए दस क्वेश्चन में लिखवाया था तो वही बताया, क्योंकि इस क्वेश्चन को काट दिया है, क्योंकि एक बार बता दिया था दोबारा बताने की क्या जरूरत है उसको। ठीक है, चलिए, तो ये आपका क्वेश्चन यहाँ पे क्लियर हुआ। तो अभी हम लोग क्या देख रहे थे, भारत में राष्ट्रवाद का ही हम लोग देख रहे हैं मैप, लेकिन भारत में राष्ट्रवाद दो पॉइंट पूछता है। पहला तो भारत में नवजागरण एवं स्वतंत्रता संघर्ष के केंद्र है। अब हम दूसरा इसका पोर्शन देखने वाले हैं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन, उसी चैप्टर का है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन। अब यह देखेंगे हम लोग, ठीक है। तो पहले इसका मैं पहले आप लोगों को आंसर बता दूं। आंसर जैसे उसका पहले आंसर हम लोग लिखा था, पहले इसको आंसर आप लोगों को याद कराऊं, इसके बाद मैं दूसरा मैप लेकर और तभी इस पर जितने प्रश्न रहेंगे सब उसको आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। पहले आंसर पढ़िए, देखिए आंसर क्या है इसका कि वह स्थान जहाँ कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन हुआ, वह स्थान जहाँ कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन हुआ, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। कहाँ हुआ था? मुंबई में हुआ था। तो नाम याद रहेगा तभी तो लोकेशन दे पाएंगे आप। तो क्या मुंबई में, तो यहाँ पर पहले नाम लिख लीजिए, याद कर लीजिए इसको, क्या है मुंबई में। इसके बाद है दूसरा कि वह स्थान जहाँ वर्ष 1920 में कांग्रेस अधिवेशन हुआ, वह स्थान जहाँ 1920 में राष्ट्रीय कांग्रेस, उन्नीस सौ बीस में कांग्रेस अधिवेशन हुआ, तो कहाँ हुआ था? कोलकाता में। कहाँ हुआ था? कोलकाता में थे, आप लिखेंगे कोलकाता, ठीक है, कोलकाता में हुआ था। क्लियर। इसके बाद वह स्थान जहां भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुआ, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट, वह स्थान जहां भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, कहाँ हुआ? मुंबई में। कहाँ हुआ था? ये भी मुंबई में ही हुआ था, तो लिखेंगे उत्तर में मुंबई, ठीक है। चलिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यही सब प्रश्न पूछे जाते हैं मानचित्र में। फिर वह स्थान जहाँ वर्ष 1927 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, तो 1927 में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ कहाँ हुआ था? तो मद्रास में हुआ था। क्या हुआ था? मद्रास। तो यहाँ लिखेंगे मद्रास में हुआ था। क्लियर। इसके बाद देखिए पांचवा, वह स्थान जहाँ वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस का अधिवेशन, उन्नीस सौ उनतीस में आप बताइए कि कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ हुआ था? उन्नीस सौ उनतीस में, उन्नीस सौ उन्नीस करा, उन्नीस सौ उनतीस में राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ हुआ? तो लाहौर में हुआ था। कहाँ पे? लाहौर। इसके बाद आइए वह स्थान जहाँ कांग्रेस और मुस्लिम लीग का लीग का वर्ष उन्नीस सौ सोलह में समझौता हुआ था, ठीक है, तो समझौता लखनऊ में हुआ था, तो लिखेंगे लखनऊ। उत्तर क्या लिखेंगे? लखनऊ लिखेंगे। अब मात्र छह ही प्रश्न है, अब इन छह प्रश्नों का हम लोग लोकेशन देखने वाले हैं, ठीक है, मानचित्र पर देखने वाले हैं। चलिए देखते हैं। देखिए हमने क्लीन आप लोगों को मानचित्र यहाँ ले लिया, अभी एक एक करके यहाँ पे लोकेशन ट्रैक करेंगे हम लोग। देखिए पहला प्रश्न क्या है कि वह स्थान जहाँ कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन हुआ था, कहाँ हुआ था? मुंबई में। तो चलिए मुंबई इस लोकेशन में देखते हैं। चलिए थोड़ा बड़ा कर दूं ताकि आपको दिखे। ये लोकेशन देख रहे हैं, यही लोकेशन आपका मुंबई का है। तो पहला का आंसर क्या हो जाएगा? मुंबई। तो आप लिखेंगे मुंबई।
ठीक है, लोकेशन याद कर लीजिए। यह स्थान क्या है? मुंबई। चित्र देख रहे हैं ना, पूरा का पूरा मानचित्र, यही लोकेशन आपका मुंबई का है। क्लियर हो गया। चलिए मैं थोड़ा छोटा कर दूं। अब प्रश्न पढ़ते हैं। अब दूसरा प्रश्न क्या था कि वह स्थान जहां वर्ष 1920 में कांग्रेस अधिवेशन हुआ। कांग्रेस का अधिवेशन 1920 में कहा हुआ था? कोलकाता में। अब कोलकाता का लोकेशन देखने वाले हैं। हालांकि कोलकाता का लोकेशन आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, अगले में ही हम लोग कोलकाता का लोकेशन देखे थे। चलिए फिर भी मैं बता देता हूँ कोलकाता का लोकेशन कहाँ था। यही था, यही ना कोलकाता का लोकेशन था, ये वाला पोर्शन। ठीक है, तो यह हो जाएगा दूसरा का आंसर, क्या हो जाएगा? कोलकाता। कोलकाता, बढ़िया से याद कर लीजिए इसको, क्या है? कोलकाता है। ये लोकेशन किसका है? कोलकाता का। तो दूसरे का भी आंसर आपको आगे क्लियर हो गया। तीसरा देखिए, वह स्थान जहां भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुआ, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना भी मुंबई में ही हुआ, तो मतलब तीसरा का भी आंसर यही हो जाएगा। एरो दे के लिख लीजिएगा, तीसरा का आंसर भी यही है, मतलब मुंबई ही तीसरे का आंसर भी है। ठीक है, चलिए इसके बाद है आपका वह स्थान जहां वर्ष 1927 में राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था मद्रास में। कहाँ हुआ था? मद्रास में। चलिए मद्रास का लोकेशन देखते हैं। चलिए मद्रास का लोकेशन देखिए, यहाँ नीचे, ये नीचे आपको जो दिखाई दे रहा है ये मद्रास का लोकेशन है। ठीक है, किसका? मद्रास का। तो मतलब आरो देकर चौथा आपको लिख देना कि मद्रास का लोकेशन ये है, मद्रास। यहाँ पे क्या हुआ था मद्रास में? ठीक है, तो यहाँ 1927 में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था यहीं पे हुआ था। कहाँ पे? मद्रास में हुआ था। क्लियर हो गया आप लोगों को। चलिए अब उन्नीस सौ उनतीस में भी राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, तो वह स्थान जहां वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था लाहौर में हुआ था। उन्नीस सौ उनतीस में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ वो लाहौर में हुआ था। ठीक है, तो अब लाहौर का लोकेशन देख लेते हैं कि लाहौर का लोकेशन कहाँ है। ठीक है, देखिए ये पोर्शन, ये वाला पोर्शन देख रहे हैं आप, ये वाला, ये आपका लाहौर है। ठीक है, क्या है आपका? लाहौर। चौथा हो गया था ना, पांचवा, पांचवा क्या? लाहौर। तो लिखेंगे लाहौर। क्लियर। चलिए इसको याद कर लीजिएगा, लाहौर। इसके बाद कह रहा है कि वह स्थान जहां कांग्रेस मुस्लिम लीग का वर्ष 1916 में समझौता हुआ था। वर्ष 1916 में क्या हुआ था? समझौता हुआ था। चलिए उसको देख लेते हैं। तो कहाँ हुआ था? लखनऊ में। कहाँ हुआ था? लखनऊ में समझौता हुआ था। तो लखनऊ तो सबको मालूम है कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है। उत्तर प्रदेश का पूरा का पूरा ये लोकेशन है। ठीक है, और लखनऊ यहाँ बीच में पड़ता है साइड में, ये वाला पोर्शन, ये ये जो है लखनऊ का है। ठीक है, तो पांचवा के बाद छठवां आ जाएगा क्या? लखनऊ। मतलब पांचवा क्वेश्चन बाद छठवां क्वेश्चन आएगा, तो हो गया लखनऊ। अब देखिए छः क्वेश्चन था और छः क्वेश्चन को हमने अच्छे तरीके से आप लोगों को बता दिया। मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ, छोटा ही है। छः क्वेश्चन को हमने बहुत अच्छे तरीके से आपको बता दिया। अब भारत में राष्ट्रवाद का पोर्शन खत्म, भारत में राष्ट्रवाद इतिहास का पोर्शन खत्म। अब भूगोल देखेंगे। भूगोल में तीन चैप्टर है, तीनों चैप्टर का अलग अलग देखेंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे इसको मैं हटाऊँ और भूगोल वाली स्लिप लेकर आऊँ। तो ये आपका भूगोल है। भूगोल में जो पहला है चैप्टर संसाधन एवं विकास, ये आपका इससे पूछेगा। संसाधन एवं विकास से आपका मानचित्र पूछा जाता है और एक ही चीज इसमें पूछता है, संसाधन विकास में एक ही चीज है ही। क्या है वो संसाधन एवं विकास में? कि भारत के राजनीतिक मानचित्र पर एक, दो, तीन, चार तथा पांच मृदा के प्रकार दर्शाइए। मृदा के पांच प्रकार हैं, इन्हीं पांचों प्रकारों की मृदा को आपको मानचित्र पर दर्शाना है, ठीक है। तो चलिए एक एक करके देख लेते हैं कि पांचों जो मृदा पाई जाती हैं वो किस लोकेशन पर कहाँ होती है, इसको मानचित्र पर दर्शाना है। चलिए तो देखिए हमने लोकेशन सब ट्रैक करके रखा है अच्छे से, और बस आप लोगों को मिट्टी के प्रकार आपको बताना है कि कौन सी मिट्टी के प्रकार कहाँ पाया जाता है, ठीक है। तो देखिए वहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे ये जो आपको लोकेशन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको काली मिट्टी पाई जाती है। पहला जो मिट्टी का प्रकार काली मिट्टी है वो किस लोकेशन पर पाई जाती है, यहाँ पे लोकेशन याद कर लीजिएगा, लोकेशन ही पूछने के लिए बोला इसमें काली मृदा, ये काली मृदा का लोकेशन है, ठीक है। इसके बाद ये जो लोकेशन आपको दिखाई दे रहा है ये दूसरे मिट्टी के प्रकार है, और यहाँ पे कौन मिट्टी पाई जाती है, मरुस्थलीय या शुष्क मृदा, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे मरुस्थलीय, मरुस्थलीय, मरुस्थलीय या शुष्क मृदा का यह क्षेत्र है, शुष्क मृदा का यह क्या है, क्षेत्र है, ठीक है। इसके बाद तीसरा जो प्रकार है, तीसरा वाला ये लोकेशन देख रहे हैं, यहाँ पे आपका पर्वतीय मृदा पाई जाती है या वन मृदा भी इसे कह सकते हैं आप, पर्वतीय मृदा, पर्वतीय तो ती पर मात्रा होगा, पर्वतीय मृदा लिख लीजिएगा आप लोगों से, पर्वतीय मृदा, या इसे हम वन मृदा भी कहते हैं, क्या कहते हैं, वन मृदा भी कहते हैं इसको, ठीक है। ये आपका क्या है, तीसरा मृदा के प्रकार है, ठीक है। और चौथा आपका जो पूरा का पूरा क्षेत्र दिखाई दे रहा है ये चौथा है, और ये किसका क्षेत्र है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपका पर्वतीय और वन मृदा की ही लोकेशन है आपका है, पर्वतीय या वन मृदा की लोकेशन ये भी है, यहाँ पे भी पाए जाते हैं पर्वतीय और वन मृदा का लोकेशन है, ठीक है। यहाँ पे भी और यहाँ पे दोनों जगह पाया जाता है। पर्वतीय में यहाँ पे थोड़ा छोटा क्षेत्र है और यहाँ पे अधिक मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। और पांचवा आपका है ये जो जहाँ लोकेशन है पूरा देख रहे हैं, ये पूरा जलोढ़ मिट्टी पाया जाता है यहाँ पे। पांचवा जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी पाया जाता है। तो इस तरह यह भी पोर्शन आपका संसाधन एवं विकास से मिट्टी का प्रकार पूछा था, उसका लोकेशन हमने अच्छे तरीके से आपको बता दिया है, और ये भी पोर्शन आप लोगों का क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। इसके बाद जल संसाधन, जो नेक्स्ट चैप्टर है जल संसाधन। जल संसाधन से जो आपका मानचित्र पूछा जाता है वो बांध से पूछा जाता है, सिर्फ बांध कि हीराकुंड बांध बताइए, तुरभंगरा बांध कहाँ है, भाखड़ा नांगल बांध कहाँ है, सलाल बांध कहाँ है, टिहरी बांध कहाँ है, सरदार सरोवर बांध कहाँ है, राणा प्रताप सागर बांध कहाँ है, लोकेशन आपको पूछेगा, ठीक है, कि बताइए बांध कहाँ उपस्थित होंगे, कितना है, सात। अब जल संसाधन में चलिए नया मानचित्र लेता हूँ, इन सातों बांधों को आपको बताता हूँ लोकेशन पे। चलिए अलग अलग बांधों को दर्शाते हैं। सबसे पहले आपका है हीराकुंड बांध। क्या है, हीराकुंड बांध। चलिए हीराकुंड बांध को हम लोग देखते हैं कि हीराकुंड बांध लोकेशन पे क्या है। तो ये जो लोकेशन आपको पॉइंट ये दिखाई दे रहा है, यही आपका हीराकुंड बांध है। मतलब पहला का जो आंसर है हीराकुंड बांध, यहाँ नाम लिख देना आपको हीराकुंड बांध। ये हीराकुंड बांध का लोकेशन यहाँ पे है, ठीक है, अच्छे से याद कर लीजिए। दूसरा आपका था हीराकुंड बांध के बाद तुंगभद्रा बांध, तुंगभद्रा बांध कहाँ है इसको देखते हैं, ठीक है। लोकेशन पर तुंगभद्रा बांध कहाँ पे है, तो देखिए तुंगभद्रा बांध यहाँ पे लोकेशन आप देख रहे हैं नीचे, मैं थोड़ा बड़ा कर दूं क्या, ये वाला, ये आपका दूसरा का आंसर तुंगभद्रा बांध है, तुंगभद्रा, तुंगभद्रा बांध है, तुंगभद्रा बांध है, ठीक है, क्लियर हो गया। और तीसरा आपका क्या था, आ, भाखड़ा नागल बांध, तीसरा है आपका भाखड़ा नागल बांध। देखते हैं कि भाखड़ा नागल बांध कहाँ पे है, ठीक है, चलिए देखते हैं। तो भाखड़ा नागल बांध ये जो ये लोकेशन आप बिंदु ये वाला पोर्शन देख लीजिए, ये वाला, ये आपका भाखड़ा नागल बांध है। तीसरा, तीसरा भाखड़ा, भाखड़ा नांगल बांध है, भाखड़ा नागल बांध है यह, क्लियर। चलिए ये आपका क्या है तीसरा। चौथा का आंसर देख लेते हैं क्या है, सलाल बांध। सलाल बांध कहाँ है, ठीक है, इसको देखते हैं, सलाल बांध। तो सलाल बांध देखिए उसी लोकेशन के जस्ट आगे ये वाला पोर्शन आप देख रहे हैं, ये आपका सलाल बांध का लोकेशन है। ये तीसरा हो गया, तो ये हो गया चौथा। चौथा है सलाल बांध, तो लिखेंगे सलाल बांध, ये आपका क्या है, सलाल बांध है चौथा। इसके बाद पांचवा क्या है भाई, पांचवा है सलाल बांध टिहरी बांध। टिहरी बांध कहाँ है, ठीक है, तो टिहरी बांध भी जस्ट उसके आगे लोकेशन जो बच गया ये वाला, ठीक है, ये टिहरी बांध है। यह ये जो लोकेशन आपको दिखाई दे रहा है, इधर ही लिख दूँ क्या, सही है। पांचवा ये आपका टिहरी बांध है, क्या है, टिहरी बांध है भाई साहब, क्या है, टिहरी बांध। क्लियर हो गया ना आप लोगों को, कोई दिक्कत नहीं, टिहरी बांध यही है। इसके बाद ये क्या हो गया पांचवा, पांचवा के बाद छठवां देखिए सरदार सरोवर बांध कहाँ है, सरदार सरोवर बांध कहाँ है, तो देखिए सरदार सरोवर बांध, ये लोकेशन देख पा रहे हैं आप, ये वाला, ये आपका सरदार सरोवर बांध है। छठवां, छठवां आपका क्या है, यहाँ पर लिख देता हूँ सरदार सरोवर बांध, ठीक है, सरदार सरोवर बांध यही है। अब लास्ट एक बांध बच गया है राणा प्रताप सागर बांध, राणा प्रताप सागर बांध, जो कि एक लोकेशन आपका ये जो बचा है ये आपका राणा प्रताप सागर बांध है, ठीक है। राणा, ये सातवां है ना, राणा प्रताप सागर बांध, राणा प्रताप सागर बांध है यह, राणा प्रताप सागर बांध। क्लियर हो गया। तो देखिए जल, जल जो आपका जल संसाधन था इसके भी हमने आप लोगों को बता दिया। बस लास्ट एक बच गया है आप लोगों का कृषि से, ठीक है, कृषि से बस बच गया है। इसका भी आंसर आप लोग देख लीजिए यहाँ पे। इसके बाद फिर इसका पहले आंसर देख लेते हैं, इसके बाद इसका बताया जाएगा लोकेशन। चलिए देखिए कृषि वाला लास्ट चैप्टर बच गया है, कृषि का देख लेते हैं क्या है। पहला है कि गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है, ठीक है। इसके बाद तब हम लोग पहले नाम आप जान लेंगे तब इसका लोकेशन ट्रैक करेंगे हम लोग। गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य जो पंजाब है, क्या है, पंजाब। तो यहाँ पर लिखेंगे उत्तर में क्या है, पंजाब।
ठीक है, चलिए पहले एक एक करके उत्तर लिख लेते हैं। इसका उत्तर क्या है? पंजाब। मतलब गेहूं का सबसे जो बड़ा उत्पादक राज्य है वो कहाँ है? पंजाब। फिर दूसरा है कि सर्वाधिक जूट उत्पादक राज्य, सबसे सर्वाधिक जूट उत्पादक राज्य कहाँ पाया जाता है? पश्चिम बंगाल में। कहाँ पे? पश्चिम बंगाल। लिखेंगे पश्चिम बंगाल में। इसके बाद काफी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है, काफी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य जो है वो है कर्नाटक। क्या है? कर्नाटक। लिखेंगे कर्नाटक। इसके बाद चावल का उत्पादक राज्य जो है वो क्या है? तो बिहार है। कौन? बिहार। तो लिखेंगे बिहार। इसके बाद लास्ट है कि मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य जो है, तो मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य आपका गुजरात है। क्या है? गुजरात। तो यहाँ पर लिखेंगे गुजरात। चलिए पहला देखें, गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य जो है वो है आपका पंजाब। ठीक है, तो पहला का देखिए यहाँ पे कैसे लिखेंगे, पंजाब दर्शाना होगा तो पंजाब का ये क्षेत्र आपको दिखाई दे रहा है, तो ये क्षेत्र पंजाब का है। तो आपको यहाँ पे एरो खींचकर और पहला का आंसर लिख देना है। यहाँ पे पहला क्या लिख देना है कि पंजाब। पहला लिख देंगे तभी एग्जाम समझ में आ जाएगा, उसको नाम लिख देंगे तो और अच्छा है। क्या है? पंजाब। क्लियर हो गया आप लोगों का। इसके बाद है कि सर्वाधिक जूट उत्पादक राज्य पश्चिम बंगाल में। ठीक है, तो देखिए पश्चिम बंगाल का जो लोकेशन वो क्या है, तो ये जो लोकेशन आप देख रहे हैं ये वाला, ये पश्चिम बंगाल का है। तो यहाँ पे दूसरा का आंसर लिख लीजिए इस तरह दूसरा, और लिख लीजिए यहाँ पे पश्चिम बंगाल। क्या लिखेंगे? पश्चिम बंगाल लिखेंगे। ठीक है, इसी तरह लोकेशन आपको बस लिखना है इसमें। तीसरा है कि काफ़ी का सबसे जो बड़ा उत्पादक राज्य वो कर्नाटक है। तो कर्नाटक का क्षेत्र यहाँ पे आपको कहाँ दिखाई दे रहा है, तो ये जो सबसे बड़ा क्षेत्र यहाँ पे दिखाई दे रहा है नीचे, ये कर्नाटक का है। तो तीसरा, तीसरा का क्या हो गया? कर्नाटक। क्या हो गया? कर्नाटक तीसरे का। इसके बाद चौथा क्या है भाई देख लेते हैं। चौथा है कि चावल का उत्पादक राज्य जो कि बिहार है। ठीक है, चौथा बिहार। तो बिहार कहाँ? उत्तर प्रदेश में भी बिहार पड़ता है। तो बिहार का लोकेशन ये है, ये जो आप देख रहे हैं ये बिहार का लोकेशन है। तो यहाँ पे इस तरह लिख सकते हैं चौथा, जो कि क्या है? बिहार है। ठीक है, बस लास्ट आपका बच गया है, वह है कि मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य गुजरात है। तो गुजरात कहाँ पे है? तो गुजरात ये वाला लोकेशन देख रहे हैं, ये आपका गुजरात है। क्या है? गुजरात। तो इस तरह आपने देखा है कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो भी आप लोगों का मानचित्र था सब हमने कवर करा दिया। कृषि का भी, जल संसाधन का भी, संसाधन में विकास का भी, और भारत में जो राष्ट्रवाद है उसके भी, मतलब सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट जितने भी आप लोगों का मानचित्र था सभी हमने करा दिया, इससे बाहर नहीं जाएगा। ठीक है, अगर इसने वीडियो, जो लोग भी वीडियो देखे हैं शुरू से लेकर लास्ट तक, तो दस नंबर उनका बिल्कुल क्या हो गया, पक्का हो गया दो हज़ार बाईस board exam में। तो वीडियो कैसे लगे बताइए, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, और चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। और मिलेंगे एक प्यारे से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।